नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए लेकर आया हूं 30 क्वेश्चंस का बहुत ही शानदार जानदार टेस्ट सेट पेपर। 2023 में एसएससी का नोटिफिकेशन आ गया है, अन्य डिपार्टमेंटल जो भी नोटिफिकेशन है जल्द ही जारी हो जाएंगे। जब आप तैयारी पहले से करके रखेंगे तो ही आप सिलेक्शन की उम्मीद कर सकते हैं। तो आपकी तैयारी कितनी है ये टेस्ट सेट पेपर लगा के आपको पता चलेगा। gk हर एग्जाम की इंपॉर्टेंट रीढ़ की हड्डी है, तो आप देखिए कि आपका gk कितना मजबूत है कि आप 30 में से मैक्सिमम कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। लाइक करके अपने ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा। Knowledge Pandit YouTube channel free है, तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को हमारे चैनल से ज़रूर जोड़ें। तो चलिए शुरू करते हैं 30 क्वेश्चंस का ये प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, टिहरी जल विद्युत परिसर किस राज्य में स्थित है? टिहरी जल विद्युत परिसर किस राज्य में स्थित है? तो टिहरी जल विद्युत परिसर उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में अमल में लाया गया था? क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में अमल में लाया गया था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्योटो प्रोटोकॉल जो है वर्ष 2005 में अमल में लाया गया था। राइट आंसर है option number C. Next question है, रात्रि में आकाश में चमकने वाले पिंडों को क्या कहा जाता है? रात्रि में आकाश में चमकने वाले पिंडों को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा, इन्हें हम खगोलीय पिंड कहते हैं। रात्रि में आकाश में चमकने वाले पिंड खगोलीय पिंड कहलाते हैं। दिन में दो बार समुद्र के पानी लयबद्ध उतार चढ़ाव को क्या कहा जाता है? दिन में दो बार समुद्र के पानी का लयबद्ध उतार चढ़ाव क्या कहलाता है? तो इसे हम कहते हैं ऑप्शन नंबर ज्वार। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दिन में दो बार समुद्र के पानी का लयबद्ध उतार चढ़ाव ज्वार कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत थाईलैंड हाईवे किस देश से होकर गुजरता है? भारत थाईलैंड हाईवे किस देश से होकर गुजरता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भारत थाईलैंड हाईवे म्यांमार से होकर गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स किस देश से थे? कार्ल मार्क्स किस देश से थे? तो कार्ल मार्क्स जर्मनी देश से थे। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना यूरोपीय चर्च किस शहर में है? भारत का सबसे पुराना यूरोपीय चर्च किस शहर में है? तो भारत का सबसे पुराना यूरोपीय चर्च जो है कोचीन में है। राइट आंसर है option number B. Next question है, सूर्य नमस्कार में कितने चरण होते हैं? सूर्य नमस्कार में कितने चरण होते हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सूर्य नमस्कार में 11 चरण होते हैं।
इंडिया गेट का डिज़ाइन किसने किया था? इंडिया डे, इंडिया गेट का डिज़ाइन करने वाला व्यक्ति कौन था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा sir Edwin Lutyens India Gate का डिज़ाइनर था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कर्मा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर मध्य प्रदेश से संबंधित है कर्मा नृत्य, सही उत्तर हो जाएगा। राजा राममोहन राय का जन्म कहाँ पर हुआ था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राजा राम मोहन राय, इनका जन्म जो है वर्धमान जिला जो कि पश्चिम बंगाल में है। Right answer option number A प्रश्न का सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? तो यह भी आपके लिए क्वेश्चन बनना चाहिए कि बहुत पूछा गया है क्योंकि ये क्वेश्चन, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा राजा राम मोहन राय जी की मृत्यु जो है भारत के बाहर हुई थी। किस देश में हुई थी कमेंट करके जरूर बताएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा खान बहादुर अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह के नेता थे। निम्न में से कौन आज़ादी की पहली लड़ाई में शामिल नहीं हुआ है? इनमें से कौन आज़ादी की पहली लड़ाई में शामिल नहीं हुआ है? तो भगत सिंह जी आज़ादी की पहली लड़ाई में शामिल नहीं हुए हैं। इल्बर्ट बिल विवाद किस वायसराय के कार्यकाल में उभरा था? इल्बर्ट बिल विवाद किस वायसराय के कार्यकाल में उभरा था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर रिपन के कार्यकाल में इल्बर्ट विवाद बिल विवाद जो है यह उभरा था। किसको हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है? इनमें से किसे हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है? तो Allan Octavian Hume, A O Hume को हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है। ब्रिटिश संसद के लिए कौन सा भारतीय पहली बार निर्वाचित हुआ था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ब्रिटिश संसद के लिए पहला भारतीय दादा भाई नौरोजी पहली बार निर्वाचित हुए थे। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी बनी थी? किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय पार्टी बनी थी? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा डफरिन के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी बनी थी। राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी के प्रमुख नेता थे? गदर पार्टी के प्रमुख नेता इनमें से कौन थे? तो लाला हरदयाल गदर पार्टी के प्रमुख नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडियन एसोसिएशन का मिलन किस वर्ष हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडियन एसोसिएशन का मिलन किस वर्ष हुआ था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1886 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडियन एसोसिएशन का मिलन हुआ था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत नीति आयोग का संगठन हुआ या बनाया गया? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद option number D right answer हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा नीति आयोग का गठन। राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से किसी भी के तहत नहीं हुआ था।
शराबबंदी संविधान की किस धारा में निर्देशित है? तो शराबबंदी संविधान की धारा 47 में निर्देशित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय को किसका अधीक्षण करने का अधिकार है, ऑडिट करने का अधिकार है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा उच्च न्यायालय को जो है, जो भी अधीनस्थ न्यायालय हैं उसके, उन सभी का अधीक्षण करने का अधिकार है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन थी? तो उच्च न्यायालय में पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला अन्ना चांडी जी थी। Right answer option number A सही उत्तर हो जाएगा। वर्तमान समय में भारत में कितने क्षेत्रीय परिषद कार्यरत हैं? वर्तमान समय में भारत में कितने क्षेत्रीय परिषद कार्यरत हैं? तो भारत में वर्तमान समय में पांच क्षेत्रीय परिषद कार्यरत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग का पदेन सभापति कौन होता है? तो योजना आयोग का पदेन सभापति भारत का प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, योजना आयोग किस प्रकार का निकाय है? तो संविधान के बारे में अभी हमने पढ़ा, योजना आयोग नीति आयोग का किसके तहत गठन, तो उनमें से कोई नहीं, क्योंकि यह एक असंवैधानिक निकाय है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारत में किस प्रकार की प्रशासनिक सेवाएं उपलब्ध हैं? तो भारत में जो है अखिल भारतीय सेवा, केंद्रीय सेवा, प्रांतीय सेवा, ये सभी सेवाएं उपलब्ध हैं। राइट आंसर हो जाएगा। वित्त आयोग का गठन कितने समय के लिए होता है? तो वित्त वर्ष, वित्त आयोग का गठन पांच वर्ष के लिए होता है। राइट आंसर हो जाएगा। राज्य वित्त आयोग एक कैसा निकाय है? तो राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों टेस्ट में आपके कितने नंबर आए कमेंट करके ज़रूर बताएं। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।